सर्षन तेरे हुँ लोचे मन मेरा सत्गुर जी किरपा होई जद तेरी दुब्यानुया पे बोचे मन मेरा सत्गुर जी तर्षन तेरे नुँ लोचे पर्देवाज तेरा नाम ते आया ताही तेरा तर्षिन पाया पर्देवाज तेरा नाम ते आया ताही तेरा दर्षिन पाया मन मेरा सत्गुर जी तर्षन तेरे नुँ लोचे किरपा होई जद तेरी दुब्यानुया पे बोचे मन मेरा सत्गुर जी तर्षन तेरे नुँ लोचे मन मेरा सत्गुर जी तर्षन ते नुँ लोचे पुच्यारन करो जो बोले सोनर पै पगवान वालमिक जी महराज गीजे अजर अमर त्रेकाल दर्षि जगत गुरु पगवान वालमिक जी महराज नुँ मात लोग दी तर्थी दे उपर पार्दवाई दे कारण अवना पया सत्जुग दे विच राजा परियाबर्त जी हुए हन ते उन्ना दे नौ पुत्र हुए चोथा पुत्र केतु मल केतु मल दी रानी परवु बती दे पेटों पार्दवाई जी ने जनम लेया ते उस नू अपने दादा जी दे जंगला रुण्या बिया बाना दे विच जानदा पता लगया ते उस ने अपनी माता नू पुछया हे माता जी मेरे दादा जी किते गए हन ते रानी ने दस्या हे पुतर तेरे दादा जी किसी उत्म मनोहर बन दे विच तब करनवास दे गए हन ते परदवा जी ने पुछा हे माता तब करनदे नाल की प्राप्त होंदा है ते रानी ने दस्या हे पुतर अब करन्दे नाल परमेश्य दी प्राप्ति हुंदी है जीव जनम बन तो रहत हो जान्दा है पुचरन करो पगवान वालमिक महराज की जै ते पार्तवाजी ने अपने दादा जी दी पालना करनवास्ते करो जाना कीता ते तुर्दा तुर्दा एक बंदे वे चलया गया ते उठे जाके कर खीसर नों पुच्या महराज आप जी ने मेरे दादा परिया बर्तनों यत्य देखया है ते ओर खीसर कहला गया बालक तु अपने दादा जी नों तपस्या करनदे ते आप अपने कर जाके अराम करो पार्दवाज महराज कहें लगया के हेर खिसर मैं अपने दादाजी नू पालके ही लेके आमांगा ते पार्दवाजी अगे चले गये अगे प्रिगू बान देवे जापोंचे हन ते की देख दे हन के शोटी शोटी उमर दे बालक तब कर रहे हन ते उन बालका नू देख के पार्दवाजी दे मन विच विचार आया के ए बालक तब कर दे कर दे मुनी बन जानगे ते मेरी सारी ही उमर अपने दादाजी दी पाल दे विच लंग जानी है ते ना फल मिला ना पेठा ना बाप रहा ना बेटा ना मेरी उम्र हैं ना में थो पगती हुनी है मैं नू भी उचत है मैं भी पगती करां ते परदवा जी ने कुटिया बनाई थे कुटिया दे विछ बैठ गया उस बंदा मालक प्रिगू देओ सेर करदा करदा जिदो परदवा जी दे को उड़ाया ते उस ने देखिया जुरूर किसी उत्म कुल ना बालक है साथ संग जी उत्म कुल किसी जात्ता वर्न नहीं कीता क्योंकि जाता कुल टाई हन एक जात बंदे दी है एक जात बुड़ी दी है अती जात खुस्रे दी है उत्म कुल जो आप जीदा पिता दादा परदादा सारी अंस बंस परमेशर्दा जाब कर दे हो उस नो क्या गया है उत्म कुल महापुर्ष गुर्बानी दे बिच उचारन कर देने मल मूतर रस्ते जम्या ब्रह्मन शत्री शुद्र ते वैश ते फिर शुद्र किसनो कहे एक को ही रस्ता है जन्म लेंदा कोई वखरा रस्ता नहीं है परमेशर्द ने कोई निशानी नहीं लाई है उचारन करो बगवान वालमिक जी महाराज की उत्म कुल जो परमेशर्दा नाम जब देने उन अनू क्या गया है फिर वचार बनाई के इसनो बलावा ते प्रिभूजी ने सोचा के ते इसनो मोना तरह होवे मेनू स्रापना दे दे वे उचित है कुल समाई थे मैं बैठां जदो आप उठेगा फिर बलामांगा ते सा संगजी ओ दिन बीट दे गए ते एक दिन परदवा जिदी बिर्ती खुली समने रखी सुनो बेठा देखा ते जाके डंडवत की ती मथा टेके आ ते अगओ प्रिभूजी ने खैर सुक पुछी है के पाई कौन है किस देवते दी तू पक्ती कर रहे है गुरू कौन है तेरा तब परदवा जी कह लगया महराज मेरा नाम परदवाज है के तू मल्दा मैं लड़का हां राजे परिया बरत दा पोत्रा हां और मैं हाले तक गुरू ता और नहीं कीता मैं ता सिदे प्रमिष्धी बंदगी कर रहे है किसे देवते दी बंदगी नहीं कर रहे है ते साँ संगत जीयो प्रिगुजी कैन लगे पार्तवाज गुरु तारण कर सत्गुरु गुुरुबान दिविच उचारण कर देने गुर्भिन कर लो पगतियां कर लो लख अभयास गुरु बिणा नहीं हो दा हिर देविच्च परकाश ते परदवाज गुरु तारण कर तब परदवाजी कहें लगे ते फिर आप मैंनू सच्चा सत गुरु लब के दियो प्रिगूजी ने पुश्या बालक कैसा गुरु चाहिदा है ते सासंग जी त्यान देना पार्दवा जी कहने लगया मैंनू गुरु ओ चाहिदा है जो जनम मर्न तो रहत होवे सर्व कटवासी होवे मुक्त पुगत का दाता सर्व शक्तिवान तिसा संगत जीओ ए जनम मर्न तो रहत कौन है जसनू अपना आम सिदा जा के दें देहां रब परमात्मा रहो वचार प्रिगू जी ने सोचया ऐसा गुरु बरमपुरी विचों मिल सकता है अपने नाल लेके बरमपुरी देवे चले आ गया अगे बरमाजी संगासंते बैठे हन बरमाजी नो जाके कहले लगया बरमाजी एस पारदवाज ने गुरु तारन करना है ते बरमाजी ने पर्दवाजी कहें लगया महाराज जेकर आप सर्ब व्यापक हो सर्ब गुणा पर पूर हो सर्ब कटवासी हो ता मैं आपनू ही गुरुतार्न कर लेंदा है पर्दवाजी दिगल सुनके बर्माजी कहें लगया है पर्दवाज साड़ी उम्र है सदा रहनवाणा आद पुर्ख अब नाशी है ओसमु स्वामी क्या जानदा है उचरन करो पगवाण वालमिक जी महाराज की उसे वेले उसे अस्थान दे उपर विश्णू जी और शंकर जी आगया ते ओभी कहें लगे पार्दवाज साड़ी उम्र है ते पार्दवाजी ने पुछा बर्माजी तो अड़ी किनी उम्र है ते साथ संगत बर्माजी कहें लगे के मेरी उम्र एक सो बर्स की है ए चारे जुग हजार बार बतीत होन ता मेरा एक दिन खत्म होंदा है इस करके मेरी उम्र एक सो साल दी है विश्णु जी बोले पर्दवाच बर्मा जीदा हजार दिन खत्म होन तो बाद मेरी एक कड़ी खत्म होंदी है इस तरह मेरी भी उमर एक सो बरस दी है शंकर जी बोले पर्दवाच विश्णु जी दी बारा लख कड़ी बीतने पर मेरी अधिकला खत्म होंदी है इसे तरह मे तेरी उम्र भी एक सो बर्सदी है ते पर्तवाच सड़ी उम्र है असीता लिखे समेटे मर जाना है ते सदा रहनवाला आदपुर्ख अबनाशी है ओही जनम मरं तो रहत है सर्बविदाता है उचरन करूप अगवान वालमिक जी महराजी की जैड़ पर्तवाजी कहें लगया ते मैं फिर उसे ही आदपुर्ख अबनाशी नू गुरु तरन करना है उसने हट कर लेया और कहें लगया जेकर मैंनू ओ आदपुर्ख अबनाशी गुरु ना मिलेया ते मैं अपने प्रांप्याग देवागा देवत्या ने वचार केती के जेकर ए बालत एथे ही मर गया त ये दे मरंदा पापसानू लग जावेगा तब पार बरम परमेशर नू परगड करन वास्ते देवत्या ने हमन कीता विश्णु जी अहुती पारे ने जदो सोल मी अहुती पाई ते अकाश बनी होई ते विश्णु देओ हवन करना बंद करो अब सत जुग फिर त्रेता जुग आवेगा ते त्रेता जुग देविच असी पार्दवाजनू अपना सिख बनावाँगे ते जदो असी मात लोग दी तर्तीते आए ते तैनू कस्त चरना पवेगा विमा राम चंदर अवतार तारन करना पवेगा ते तेरे जन्म तो दस हयार साल पहला असी आदर मैन सहब जी दी रचना करांगे ते साधी कलम दे लिखे मताबक तैनू कौतक करना पवेगा उचरन करो पगवान वालमिक जी महराज की जय हो ते सासंग जीओ और परदवाजनू अकाश बानी होई के तमशा दे कनारे जाके तब कर ते सासंग जीओ परी गूदयो परदवाजनू अपने नाल लेके तमशा नदी दे कनारे आए ते कुटिया बना के विच बठाल देता ते परदवाज परमिश्यता सिमर्ण कर लगया दिन भीट दे गए सत जुग खत्म होया ते त्रेता जुग पुगया त्रेता जुग देविच परदवाज जी दी विर्ती खुली वचार कीती कोई अउदा जानना नजर नहीं आ रहा ते की देखेया के नार्द मुणिजी आ रहे हन ते नार्द मुणिजी जदो थे आये ते परदवाज ने मत्था ठेकेया ते नार्द मुणिजी ने अशीर वाज जिता परदवाज आपका गुरु आपको नामदान बख्षी परदवाज कहने लगया महाराज मेरे गुरु ने मैंनू हाले तक दर्शन नहीं देता ते नार्द जी कहन लगया परदवाज तेरे गुरु दा संदेशा लेके आया हां कि कि ते परदवाज दोड ही ना जावे तेरे गुरु ने 16 पाद्रों अस्वनी निशत्र एंटवार सुबा दे तिन वजे परगिट होना है उनना दे धर्शन कर्ण वास्ते असी भी आवांगे कुछ चरण करो पगवान वालमिक जी महाराज की सासंग जीयो समा भीतेया 16 पादों दा डेहिड पैर भीतेया रिशी मुनी सम्शा दे कनारी तब कर्ण वास्ते जा रेने पारदवाई दी कुटिया तों बाई कदम दे फांस लेते एक चंदन दा बिर्श है उस बिर्श दे उपर नरंक कारी जोत आ रही है देख दे ही देख दे रिशी मुनी उसे पासे जा रहे हन ओ जोत ओ परकाश ओ बिर्श दे निचे एकठा हो रहा है रिशी मुनी आ दिया अकठा थम गण्या ओस परकाश नु देख के ओस रोशिन नु देख के आलग-अलग वचारां कर देने कोई कैन्दा है के एथे आके चंद्रमा जी खड़े हन कोई कैन्दा है के एथे कोई प्राणी कोलता सप रेंदा सी अपनिया अपना वचारां कर रहे ने ते सासंग जीओ सब रिशी मुणी अपने अस्थाना ते चले गए नारद मुणी जी पर्दवाजी दे कोल आए ते पर्दवाज ने कहना कीता महराज आपने क्या सी के सोडां पाद्रणू तेरा गुरू मिलेगा पर आई ते सतारा पाद्रों हो गया मेरे गुरू ने मैंनो दर्शन नहीं देता ते नारद जी कहन लगया पर्दवाज जदो तेरा गुरू आद नरंकार पगवान वालमिक जी महराज मात लोग दी तर्थी ते आयसन ओस वेले रोशनी बिलकुल बंद हो गई सी उन्ना दा दर्शन असी चितर कूड परवते खड़के कीता है चल तेनू भी दर्शन करवाईए ते सासंग जीयों पर्दवाज नू अपने नाल लेके नारद मुनी ओस चंदन दे विश्दे नीचे चले गए ते हच जोड के अरदास बेंती कीती ते सीस चुकाया जदो अरदास बेंती कीती ते ओ जो वर्मी बनी होई सी ओ वर्मी जमीन देवे समागी है ते जमीन देविचों पलंग ते ब्राजमान विर्द अवस्था देवे चिटा दाडा केस है जगत गुरु पगवान वालमिक महराजी परगट होए उचारन करो पगवान वालमिक जी महराज की सत्गुरु जी गुर्बानी देविच उचारन कर देने ना कोई उसदी माता संगते ना कोई उसदा बाप ओ आपे चो परगट होया आपे दा परताप शिरी शिरी एकसो अर सत्गुरु गुरु ग्याना जी महराज उचरल कर देने पाई ओदा कोई सानी नहीं है ओखुद आप परमेशर है पारदवाज नू ग्यान देन वास्ते मात लोग दी तर्ती ते उना पया ते सासंग जीयों पारदवाज और नार्द मुन ने जाके पार बरम परमेशर नू मथ्था टेकेया ते जो पारदवाज दी मनशा सी जगत गुरु पगवान वालमिक महराज जी ने पूरी कीती सासंग जीयों ते आन देना स्रिष्टी दे करता स्रिष्टी दे रिचेता जगत गुरु पगवान वालमिक जी महराज हन क्यों क्योंके बरमा विश्णू महादेव जी ने पारदवाज नू कह दता के साधी उमर है क्योंके बरमा विश्णू महादेव काल दे चक्र विच्चत अंदेहन ते पार्दवाज नू उन्ना ने ताही ग्यानने दिता क्योंके पार्दवाज दा कहना सी के मेनू ता गुरु ओचाईदा जो जन्नम मर्न तो रहत होवे सर्व कटवासी मुक्त पगुत का दाता होव सर्व क किवान होवे ते पातवाई दी लाज रखन वासते पार्भ्रम्परमेश्णू मात everyone दी तर्ती ते ओना पया ते वालमिक नाम रखवाईआ पार्दवाज ने सिमरण कीता ते जगत गुरु पगवान वालमिक महराजी दा दर्शन पालेया पार्दवाज तेरा नाम परते बाज तेरा नाम ते आया ताही तेरा दर्शन पाया मन मेरा सत गुर जी दर्शन तेरे नू लोचे